Hi, welcome to my channel. I hope आप सारे अच्छे से होंगे। और ये आज की जो रेसिपी है वो गाजर से बनने वाली एक स्वीट डिश है। और कोशिश करिएगा जूसी गाजर हो और कलर में रेड हो तो ज़्यादा अच्छी डिश बनेगी। ये मैंने इसको अच्छे से पील करके वॉश कर लिया, अब मैं इसका जूस निकाल रही हूँ। तो आपको जितनी क्वांटिटी में ये स्वीट डिश बनानी हो, मैंने यहाँ चार से पाँच गाजर ली है, इसमें सफिशिएंट स्वीट डिश बन जाएगी। ये देखिए जूस निकल गया अच्छे से। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें कॉर्न स्टार्च, जो कि पूरा ही डिब्बा है। ये मैंने एक दो चम्मच ही इसमें से यूज़ किया होगा। आप अपने जूस की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिए इसको अच्छे से हिला लीजिए क्योंकि लम्ब्स ना पड़े। ये मैंने पैन रख दिया है गैस पे, अभी भी मैं इसको हिला रही हूँ क्योंकि ये जो कॉर्न स्टार्च है ये नीचे बैठ जाता है। तो इसको अच्छे से हिला करके आप डालिएगा पैन में। ये मैं डाल रही हूँ। नॉन स्टिक पैन मैंने लिया है ताकि जो है ये डिश अच्छे से बन सके। तो इसको कंटिन्यू आपने हिलाना है क्योंकि इसमें लम्ब्स पड़ते हैं। अभी बॉयल होगी तो उस समय इसके लम्ब्स पड़ने की ज़्यादा चांसेस रहते हैं। या मैं थोड़ा सा फूड कलर मिला रही हूँ क्योंकि मिठाई बना रही हूँ तो उसका कलर भी अच्छा आना चाहिए। या मैंने ली है इको फ्रेंडली शुगर जिसमें मिश्री वगैरह है और खांड मिली हुई है, तो ये मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ। आप मीठा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, मैं थोड़ा कम ही डालती हूँ तो मैंने कम ही डाला है। और ये डाल रही हूँ एक चम्मच मैं इस इसमें एक देसी घी, ताकि टेस्ट आए और एक अच्छी सी शाइन आए इस मिठाई में। तो इसको अच्छे से हम धीरे धीरे मिक्स कर लेंगे। गैस को मैंने रखा हुआ बिल्कुल सेम। अब ये मैंने एक प्लेट को ग्रीस कर लिया है। कोशिश करिएगा आप प्लास्टिक में मत जमाइएगा क्योंकि उसमें जो है ठीक से नहीं होता, मतलब प्लास्टिक जो है गर्म के लिए ठीक नहीं है, उससे कैंसर होने के चांसेस रहते हैं। तो स्टील या आप कांच का ही बर्तन लीजिएगा। तो ये मैं एक कटोरी में डाल के देख रही हूँ कि अगर ये अच्छे से इसकी बॉल बन जाएगी तो ये स्वीट डिश बन गई है। मैं ट्रे में नीचे ड्राई फ्रूट, पिस्ता और बादाम और ये जो तरबूज के बीज है ये मैं डाल रही हूँ इसमें। आप जो भी ड्राई फ्रूट पसंद करते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए अच्छे से ये इसका बाउल बन रही है। It means ये मिठाई अब जमने के जमने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये देखिए अब मैं इसको प्लेट में जमा दूंगी, जितना भी आपको चाहिए। मैंने हाफ पोर्शन में इसको जमाया है और बहुत ही जल्दी ये पंद्रह मिनट के अंदर बाहर ही ये सेट हो जाएगी। इसको अंदर रखने की ज़रूरत नहीं, अगर ये अच्छे से पकी होगी तब, अदरवाइज़ इसको आ, कटने में बहुत प्रॉब्लम आएगी। ये ऊपर भी मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और ये देखिए कितनी अच्छी मिठाई बन के रेडी आ रहा है ना आपके मुंह में पानी। तो फिर जल्दी जाइए, गाजर का भी मौसम है अभी, तो किचन में जो भी आपका ड्राई फ्रूट रखा है उससे आप ये यूज़ करिए, बनाइए। ये देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी अच्छी बनी है ये मिठाई और कितनी जल्दी बन गई है। और मैं इसका जो जूस गाजर का पल्प है, इसको भी यूज़ करने वाली हूँ। मेरी नेक्स्ट रेसिपी में देखना कि मैंने उस पल्प से क्या बनाया। कहते हैं ना, आम के आम गुठलियों के दाम। और अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा से भी पसंद आती है तो उसको लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप उसको सब्सक्राइब करे बगैर बिल्कुल मत जाइएगा। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।